कि मैं ये अधिसे अफ सब मैं उपमेद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कि मैं में मर्चंट में कौन कोन सी कंपनी में majority me में जौब यहां जहां पर मैं किस करने वाला हूं ठीक है दोस्तों मैं यह सब इसलिए बताने वाला हूं कि जो बहुत सारे लड़के जो बहुत सुचते मैं स्टार्टिंग में ही लाखो पचाह जार रुपए कमाने लगूं जो कि मैं पिछले वीडियो में बनाया हूं इसके उपर जैसे लोग चूतिया बना है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दीजेगा दोस्तों जैसे दूसरी लोगों भी इसके बारे में पता चल सके तो दोस्तों जाले देरी ने कर दो चल दिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों मैं कौन कौन सी कंपनी में जाब किया तो दोस्तों जो मेरी पहली कंपनी थी वह कंपनी थी केन के सिप मेनेजमेंट तो दोस्तों के सिप मेनेजमेंट मुझको कैसे पता चला इसके बारे में पहले मैं आपको वह बता दे देखिए दोस्तों हमको कुछ पता न में था जोब ढूढक बहुत पता नहीं था तो हमारे कुछ मेरे कुछ बहुत ही खास दोस्त जो सब्सक्राइब कर चुके थे तो वह पहले वह कोशिश के दूसरी कंपणी में तो हमको अपने साथ example मैनेजमेंट कंपणी दोस्तों है जब मैं के qc management company में गया तो इसमें जॉब करते हुए तो एक मैडम है जिसको मैंगी मैं बोलते है है मैं यह नाम है तो पर सबंद के नातेर में जोब किया है तुछ दूसतों उसमें सिम्मिलेटर कोर्स का फिच था जो 72,500 ऐसे कुछ था ठीक है दोस्तो 72,000 था तो फिप्टीन दिर्ज यानि की पंदर दिन का ओ खोर्स था तो मुझको कोर्स करना था था ठीक है सिम्मिलेटर कोर्स तो बातरहजार रुपए का था तो जानते ही यार क्योंकि जॉब मिल नहीं जाता था तो तो हमको केनगे सिम्मेश्ट में ही हम वो वैसे मुझके कर लिए ठीक है 15 दिन का तो उसमें कुछ नहीं रहता था और सुबह दश बिज जाना था तो एक बड़ी स्क्रीन थी ठीक है तो से स्क्रीन में आगे दो स्टेरिंग था उस स्क्रीन में श्मिलेटर को जैसे गेमिंग करते हैं उसी में उसी माडल आपको कैसे चलाना है कैसे क्या करना उसी सब रिलेटेड बताते थे इतना भी हमको याद नहीं है ठीक है तो मैं वह कोर्स किया था कि क्योंकि यार अगर मैं बहुत सारी जगात देख लिया बहुत सारी एजेंट पैसा मांग रहे थे एजेंट पर भरोसा मैं करता नहीं ज़्यादा तो कहीं पैसा लेके भाग गए मेरा पैसा फच्छ गया तो फिर मैं घर पे क्या जवाब दूँगा बहुत सारी प्रॉब्लम थी उस समय ठीक है दोस्तों तो ये कंपनी ने मेंने को बोला आपका वाच कीपिंग सब निकल जाएगा यहां से तो मैं यहीं अच्छा लगा कि चलो ठीक है यहीं से कोर्स कर लेता हूं जो 15 दिन का है यहीं सी कंपनी से मैं वाच कीपिंग निकालूँगा कहीं इधर उधर भ स्टार्टिंग मेरी सेलेरी कितनी थी और अभी मेरी सेलेरी कितनी है और मैं नेस्ट वीडियो में बताऊंगा ठीक है दोस्तों तो यहीं था यार मैं कोर्स किया पंदरा दिन का वह दो तीन दोस्त और थे सब लोग साथ में किये थे कोर्स तो मैं केनके सिब मैनेजमेंट कं और भी मुंद्रा पोर्ट ठीक है दोस्तों मैं मुंद्रा पोर्ट में मेरी ज्वाइनिंग हूई थी फस्ट टाइम का नाम was astreven vocals मैं जॉइन खीया त्हां है फांस टाइम जब मैं PHP 7 में घै ठीक है मेरे आंक से बहुत आंसु गिरे ठीक है दोस्तों मैं बहुत रोया कि बहुत रोया कि मेरे को बिलकुल भी अच्छा नहीं लग रहा था फिर मेरे मैंड में आ रहा था अब मेरे को पानी में रहना है पानी में रहना है कुछ कहीं बाहर नहीं जा सकता बहुत सारी मलब अजीब में रख लिए तो यहीं पर रहेता हैं तो उसमें see management company recover यह दोस्तों बहुत उसमें मेरे को प्रॉबलम हुआ था उसके बाद कुछ एक दो दिन थोड़ा मायूस था फिर दिरे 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 धिले धलने लगा क्योंकि यार दोस्तों कोई भी नया नया जाता है थोड़ा अजीब शेट साल लगता है ठीक है तो मन नहीं लगता है फिर दिरे जब आप काम करने लगेंगे ब्रॉप May तो उसमें काम किया डॉल्फिन सेनों में 11 महीने तक मैं तो 11 महीने तक उसमें काम किया उसके बाद मेरा sign up हुआ sign up होने के बाद फिर Corona आ गया Corona में मैं घर था उसके बाद फिर मैं दुबारा उसी कमपनी में योईन किया उसके बाद उसी के साथ साक में बहुत में दूसरी कमपनी के मैं नाम बादाता हूं जिसमें जौंप किया था ठीकिए तो ऐसे घर बैठे नियों डाल दिए तो मेल पें पarlाय था लेकिन में गल्सटे हुआ था सेकंड कॉंट्रेक्ट बाट के एक हफ्ते हुआ था मेरे पास कॉल आया तो मैं नहीं गया क्योंकि एक ही अपता कोण जाता है या इतना लंबा कॉंट्रेक्ट करके आओ उसके बाद तुम पॉलिस्टार में या मतलब दूसरी क하면 जाओ तो एक हेफ्ते में कैसे मनं करता है थिक तो में नहीं गया फिर दूबारा वसकी शाब नहीं किया कि फिर दुबारा ऊंन लाइन फ्रॉम भीजिए इसको फिलप और चाहिए डॉल्फिन थर्टीफोर लाने के लिए मैं जापन गया थिकते ने हमको भेजा था वहां पर था तो गया था बहुत अच्छा लगा जापन 12 दिन हम λोगों होटल में थे तो ऩो घुमें बहुत बहुत अच्छा लगा तो जापान जानते हैंगे आप कितना अच्छा कंट्री है तो मैं वहां पर भी गया घूम आज औहला फिर उसके बाद जापान से रिटन आया पिर मैं जब मेरा साइनअफ भूस और मैं गया कि इसके बाद फिर पॉलिस्टार ने एक महीने बाद студ्सानाफ के मेरे एक महीने बाद कॉल किया दुबारए तो मैं उस स्मय फिर इसने कि एक बार कॉल आया था मैं गया नहीं था इसले कमपणी से बताऊंगा तो क्या हुआ मैं इसमें मेरे लिया है जब मेरा कॉल आया तो मेरे को बोले के लिए मैं ठीक है मैं रेडि हूं तो बोले ठीक है इंटरवी के लिए कॉल जाएगा तो मैं यह गंट तक मुबाल पर इंटर्विव दिया उसके एक हपते बाद मेरे को ज्वाइनिंग मिला घर से टिकट मिला और मैं आ गया मुंबई मेरा मेडिकल हुआ जो कि मेडिकल से एक वीडियो बनाया हूँ डिस्किप्शन में दे दूंगा अपने देख लिएगा जब मेरा पॉलिस्टार में ज्वाइनिंग हुआ था ठीक है तो मैं मेरे ज्वाइनिंग जो हुई थी मुंबई में जैन पीटी पोर्ट अभी उसका नाम जैन पी यह हो गय देखाल लिया तो पॉलिस्टार का भी अच्छा इसमें भी अच्छा एक्स्पेरियंस हुआ लोग भी अच्छे मिले और पॉलिस्टार के ऑफिस के भी लोग अच्छे थे ठीक है बहुत तो यह अच्छे लोग है जैसे पॉलिस्टार में अभी प्रजेंट टाइम में अभ बिक्रांसर ही लेते हैं तो आप लोगों को नम बता देता हूं ध्यान में रहेगा तो ऐसे और पॉलिस्टार में सब कुछ आपको खाने पीने के रिलेटर सब कुछ देखो एक कोई बड़ी कमपनी नहीं है ठीक है छोटी कमपनियां है तो ऐसा नहीं आपको फाइव इस्टार जैसे हर एक चीज मिलेगा तो देखो कमपनी छोटी उससे बड़ी जैसी कमपनी होती उससाब से आपको करेंगे तो फोलिशु के से बियturb नतेकिन हैं लड़कों को मौका द्यति वहाँ से आप अपना स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे एजेंट पैसा लेकर भाग जाते हैं आप एक बार एजेंट को पैसा देखें जॉप की फिर दुबार आया आपको लिए इससे अच्छा केनके था कमके में स्टार्टिंग में आपको जॉप दिया आप उससे अपना वाच्पी निका सकते हैं हालंकि मैं वाच कीपिंग केंके से निकाला तो मैं इसमें दो कॉंटेट किया पॉलीस्टार में और मेरा स्योपी आ गया ठीके दोस्तों तो पॉलीस्टार भी कमपनी बेस्ट है तो अगर आप लोग ड्राइं करना चाहें पोलिश क्मपनी बहुत इच्छी है अगर आप इंडिया में जौब करना चाहते हैं तो थिक आपको वाज़ेटीपिंग सी कि निकालना है यार आजकर विन silicip किसी कि बाहर कंपणिया पूछ नहीं रहीड ते अ circa अगर आपके इससे अच्छा है आप बढ़ियां अच्छे से यॉप यॉप निकाल के फिर आगे बढ़िये तो आपके लिए बेस्ट रहेगा आपका पैसा भी नहीं फसेगा ओके दोस्तों इसलिए मैं आपको बोलता हूं कि आप लोग अच्छे से ज्यादा भटकिए मत ज्यादा सब्सक्राइब कर लिए लेकिन मैंनिंग के नहीं कर रहा है कोई और कर रहा है ठीक है तो आप देख लीजेगा अगर इस सब कंपनियुम आपको जोब मिलता है तो आप कर लीजेगा ठीक है ज्यादा बड़े के चक्ड़ में आपको बहुत वेटिंग करना पड़ा जाता है इससे घर वाले भी परिसान हो जाते हैं लाड़का क्या कर रहा है ठीक है उसको जोब मिला कि नहीं मिला क्या कर रहा है मुंबई में इतने दिनों से बैठके यानि कि जानते हूँ बहुत सारी चीजे बहुत सारे लोग बोलने लगते हैं घर वाले भी परिसान हो जाते हैं अगर आपको जॉब नहीं मिलता फिन आप घर रेटरन जाते हैं तो घर वाले ज्यादे तो अगल बगल वाले आपको परिसान कर देगे बोल बोल के तो थोड़ा आप लोग जहां भी मिलता है जॉब आप चले जाए कंपनी अच्छी होने चाहिए ठीक है अब बराबर आप मा क्यानीक कर लीजेगा तो तो यह तक था मेरा केड के माड़ में में eu carrying में जॉब किया वहां किया तीसरी कंपनी दोष था उसने हमको नमब्र दिया भी है को और काम्मों दिया था चो किया तो यहां जाना म्मरीन कंपनी में मेरे को एंटर्वीव कॉल आया इंटर्वीव कॉल किया मैं को करना था मेर को करना था nikito कि यह देखते हो इधर और से बहुत सब्सक्राइब कonail कवेडग पर से परेंस करने में इंटर्वियूथ से बाद माथि यह गया रॉख करने के पहले इंटर्वीव के ज्वाइनिंग मिल गया देखिए अगर आप बिना पैसे के आना चाहते हैं कहीं भी तो थोड़ा आपको इंटर्व्यू का त्यारी करना होगा ठीक है ज्यादा टब क्यूंचे नहीं पूछते हैं तो आप थोड़ा बहुत पढ़ लीजिएगा जैसे आपका फिरी में सेलेक् इतना जिला मैं कभी यूंग अपनी पूछ जिन्दगी में जितना इसमें जिला हूं मुझे चाहिए चाहिए तो लाइक मारो और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो प्रीच कमें बटाना है उसमें फूर भूर ठेट के मारो यासर में मिलते ही ने ने टॉपि लाइब कर्सक्वार झाल